अंतःश्वसन और उच्छ्वसन। जब हम श्वास अंदर लेते हैं या अंतःश्वसन करते हैं तो पसलियाँ ऊपर को गति करती हैं और हमारा डायाफ्राम सिकुड़ जाता है और नीचे को गति करता है। यह हमारी वक्ष गुहा के आयतन को बढ़ा देता है, जिसमें हमारे फेफड़े फैलते हैं। जब हमारे फेफड़े फैलते हैं तो वायु हमारी नाक और मुँह द्वारा अंदर ली जाती है। वायु श्वास नली से होकर हमारे फेफड़ों तक पहुँचती है। जब हम श्वास बाहर छोड़ते हैं तो पसलियाँ नीचे की तरफ़ गति करती हैं और डायाफ्राम शिथिल होता है और ऊपर वक्ष गुहा की तरफ़ गति करता है। जब वक्ष गुहा का आयतन कम होता है, तब कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वायु फेफड़ों और वायु नली से बाहर निकलने के लिए बाध्य होती है और फिर हमारी नाक और मुँह से बाहर निकल जाती है।